हेलो किड्स, आज आपके EVS में चैप्टर 7 Heart beat पढ़ेंगे, मतलब दिल की धड़कन। आपका दिल किधर होता है? लेफ्ट हैंड साइड में होता है और आप उसको छू के महसूस कर सकते हैं छाती पे कि दिल कैसे धड़क रहा है, धक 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 ऐसी आवाज़ आती है, है ना। तो Heart beat के बारे में आज जानेंगे। Let's start reading. Rani was running a high fever for 2 days. रानी को क्या हो गया? बहुत तेज बुखार था 2 दिन से। Today her grandmother took her to a doctor. उनकी दादी ने क्या किया, उसे लेके गई डॉक्टर के पास। Doctor examine Rani with his stethoscope and prescribed some medicines. अब डॉक्टर के पास कान में लगाने वाला एक मशीन होता है जिससे वो दिल की धड़कन सुनते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं? स्टेथोस्कोप। ओके, उसके बाद डॉक्टर ने क्या किया, रानी को कुछ मेडिसिन्स लिख के दिया। Rani asked his grandmother, what does doctor hear from the stethoscope. रानी ने पूछा अपनी दादी को कि डॉक्टर ने क्या सुना अपने स्टेथोस्कोप में। Her grandmother answered, doctor listen to the heart beat with stethoscope. अब डॉक्टर्स क्या करते हैं, इस प्रकार का रहता है ना, कान में लगाते हैं यहाँ पे ऐसे टाइप का, एक आपके छाती पे लगाते हैं, ठीक है, तो इसे स्टेथोस्कोप बोलते हैं। ओके, और इससे डॉक्टर आपकी Heart beat सुन के डायग्नोस कर सकते हैं कि किस प्रकार की बीमारी है और कहाँ से प्रॉब्लम हो रहा है। She diagnose the disease by listening to the sound of the chest and the stomach. Rani was well now. One day Rani asked her grandmother to listen to some sounds with a stethoscope. Her grandmother told her, let make a stethoscope like instrument. अब रानी ने बोला कि मुझे स्टेथोस्कोप से सुनना है अपने Heart beat को, ठीक है। तो दादी ने क्या बोला, चलो कोई इंस्ट्रूमेंट बनाते हैं, ऐसा कोई यंत्र बनाते हैं जो आपको स्टेथोस्कोप की तरह काम करे। Rani collected some material for this. A funnel, एक, आ, आप फनल जानते हो ना, इस प्रकार का शेप का एक, आ, इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे तेल वगैरह डालते हैं, है ना, बॉटल्स में तेल वगैरह डालते हैं, तो फनल बोलते हैं इसको। और रबर ट्यूब, लंबा सा एक रबड़ का ट्यूब लिया। और बलून, एक तरफ एक बलून लिया, और कॉर्ड, ठीक है, और एक रस्सी लिया। Rani put one end of the rubber tube on the end of the funnel side. Rubber tube को क्या किया, यहाँ पे फनल के साइड में लगाया, ठीक है। She tied the balloon to the wide mouth of the funnel. अब बलून को इसके ऊपर बांध दिया।
Her grandmother told her, now press the funnel end of the stethoscope to the left side of your chest and put the other end to your ear. अब क्या बोला उनको, इस तरीके से लेफ़्ट साइड में अपने स्टेथोस्कोप को रखिए जिधर रबड़ लगाया है, और दूसरे एंड को क्या करें, अपने कान में लगाएँ, तो आपको heart beat सुनाई देगी। मेक योर ओन स्टेथोस्कोप। आप घर में इस तरीके से अपना स्टेथोस्कोप बना सकते हैं। ओके, आप जब बना लेंगे तो आपको कोई साउंड सुनाई देगा, तो यहाँ पे यस लिखना है। What was that sound like, कैसे सुनाई देता है, है ना? आपको धक धक सुनाई देती है। Heart beat कैसे सुनाई देती है, धक धक की आवाज़ सुनाई देती है, है ना? तो now keep some stethoscope on the different parts of the friend chest and listen to the sound. अब अलग-अलग पार्ट में आप रख के देख सकते हो कि कैसे टाइप का साउंड आ रहा है। Pose this stethoscope on your chest and listen to your heart beating. Now skip or run for some time. After doing this, put the stethoscope on your chest and listen to the sound. अब जब हम नॉर्मली बैठे रहते तो हमारा हार्ट नॉर्मली धड़कता है, लेकिन जब हम दौड़ के आते हैं तो हमारा हार्ट क्या होता है, बहुत तेज़ धड़कने लगता है, है ना? तो उसका साउंड अलग रहता है। वॉज the beating faster और स्लोअर? जब हम दौड़ के आए या कोई एक्सरसाइज करें या कोई हैवी काम करे तो हम, हमारा हार्ट क्या होता है, फास्ट हो जाता है। फास्टर बीटिंग क्या हो जाती है, फास्टर हो जाती है। अगर हम सो रहे हैं तो क्या हो जाता है, स्लोअर हो जाता है। ओके, नाउ पल्स रेट। अब पल्स रेट क्या होता है, डॉक्टर आपके हाथ के यहाँ पे छू के आपका पल्स रेट चेक करता है, ठीक है। तो डॉक्टर जब भी आपके रिस्ट को छूते हैं तो क्या चेक करते हैं, पल्स रेट। पल्स रेट क्या होता है, किस, अ, तरीके से आपका दिल धड़क रहा है। हार्ट बीटिंग को स्टेथोस्कोप के अलावा यहाँ से भी चेक किया जाता है, जिसे हम पल्स रेट के नाम से जानते हैं। You listen to the heart beating with your stethoscope. Now let's feel pulse rate. The doctor look for the pulse in the patient's wrist. Find out your own pulse in your wrist and feeling it beating. अब आपको यहाँ पे हल्के से छू के देखना है कि कहाँ पे धड़क रहा है। नस में से जो खून जाती है उसमें वहाँ पर धड़कता रहता है, ठीक है, तो उसे पल्स रेट कहते हैं। Put your right hand on the table and ground और ground and press the wrist with the fingers of the left hand as shown in the picture. आपको इस तरीके से रखना है। आपको जहाँ पे बीटिंग फील होगी तो आपको यस लिखना है। How many times does your pulse beat in 1 minute, count and write. आपको पल्स नापना है अपने 1 मिनट में कितने टाइम्स होते हैं, तो 72 टाइम्स तक पल्स आते हैं, ठीक है। In your body where do you find the pulse rate elsewhere? Look at different parts of the body. आपको अलग-अलग बॉडी पार्ट्स में चेक करना है कि कहीं आपको पल्स रेट समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। For example on the skull, below the ear, behind the knee etcetera. आपको माथे पे छू के देखना है, आपके कान के नीचे, आपके घुटनों के नीचे, ठीक है, क्लियर। तो आपको पल्स रेट फॉलो होगा और कहाँ कहाँ मिला वहाँ पे आपको बॉडी के पार्ट्स के नाम लिखने हैं। ओके बच्चों, तो हमें Heart beat के बारे में क्या पता चला? तो हमारा हार्ट धड़कता है, ठीक है। हार्ट में क्या होता है, जब खून इधर से उधर जाता है तो पंप करता है, और पंप की वजह से क्या होता है, एक बार वो अंदर लेता है और एक बार बाहर लेता है, तो हमें धक धक की आवाज़ सुनाई देती है। डॉक्टर्स स्टेथोस्कोप का यूज़ करते हुए पल्स रेट, Heart beat सुनते हैं और बीमारियों का पता लगा लेते हैं। डॉक्टर कभी-कभी स्टेथोस्कोप का यूज़ ना करके पल्स रेट हाथ, रिस्ट में इस तरीके से हाथ लगा के भी देखते हैं, वहाँ से भी आपके Heart beat कितना धड़क रहा है वो उनको पता चल जाता है। Okay kids, thank you.